नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar की राजधानी में Ram Navami की धूम, इस दिन आएगा दसवीं का रिजल्ट। आंधी बारिश से बर्बाद फसल पर सरकार देगी मुआवजा। Bihar विधान परिषद की पांच सीटों पर voting कल। इस प्लेइंग इलेवन के साथ उतर सकते हैं धोनी, हार्दिक। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar की राजधानी में Ram Navami की धूम। आज Ram Navami है, ऐसे में पूरा देश आज बड़े ही धूमधाम से Ram Navami का त्योहार मना रहा है। बता दें कि इस दौरान Bihar की राजधानी पटना में स्थित सभी मंदिरों में रात से ही पूजा करने के लिए भक्तों का लाइन लगा हुआ है। वहीं अगर बात पटना में स्थित प्रसिद्ध महावीर मंदिर की करें तो यहाँ रात दो बजे से ही भक्तों का भीड़ देखने को मिलना शुरू हो गया था। मालूम हो कि ऐसी उम्मीद जताई गई है कि इस बार महावीर मंदिर में भगवान राम और हनुमान का दर्शन करने के लिए करीब तीन लाख से अधिक श्रद्धालु आ सकते हैं। ऐसे में भक्तों की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर विशेष इंतजाम किया गया है। वहीं दूसरी ओर Ram Navami को लेकर शहर के ट्रैफिक व्यवस्था में भी बदलाव किए गए हैं। बता दें कि आज के दिन पूजा और व्रत करना बहुत फलदायी माना जाता है। इस दिन आएगा दसवीं का रिजल्ट। मैट्रिक परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कल यानी कि 31 मार्च को मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि दोपहर तीन बजे से पहले भी परिणाम घोषित किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड की ओर से रिजल्ट जारी करने से पहले की अंतिम प्रक्रिया रविवार को पूरी की जा चुकी है। वहीं अब टॉपर वेरिफिकेशन के कार्य को भी पूरा कर लिया गया है। मालूम हो कि प्रोफेसर चंद्रशेखर परिणाम जारी करने के लिए 31 मार्च को अपने विधानसभा क्षेत्र मधेपुरा से पटना आ जाएंगे। नए सत्र से बच्चों का बोझ होगा कम, तैयार किया गया शेड्यूल। Bihar के स्कूली बच्चों पर से पढ़ाई के बोझ को कम किया जा सके और पढ़ाई में रुचि को बढ़ाया जा सके, इसके लिए नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के तहत एक शेड्यूल तैयार किया गया है। बता दें कि इसके अंतर्गत नए सत्र से सप्ताह में एक घंटे तक का ही होमवर्क दिया जाएगा। इसके साथ ही जूनियर वर्ग के बच्चों को एक्टिविटी के जरिए सिलेबस पढ़ाने की शुरुआत की जाएगी। मालूम हो कि इसके लिए शिक्षकों को ट्रेनिंग भी दी जा चुकी है। इसके साथ ही शिक्षकों को प्रत्येक तीन महीने में नई शिक्षा नीति के तहत पढ़ाने की ट्रेनिंग दी जाएगी। वहीं बच्चों को गणित, विज्ञान, भाषा समेत अन्य विषयों के बारे में इंटरेक्टिव एक्टिविटी के जरिए पढ़ाया जाएगा। Ram Navami पर CM, Deputy CM सहित कई नेताओं ने दी बधाई। Ram Navami के शुभ त्योहार को देखते हुए Bihar के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री समेत कई नेताओं के द्वारा सभी को बधाई दी गई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बधाई देते हुए कहा, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जन्मोत्सव Ram Navami पर हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। भगवान राम का जीवन पूरी मानव जाति के लिए प्रेरणा स्रोत है। उनका जीवन मानव प्रेम, सद्भाव, सहनशीलता, त्याग एवं मर्यादा का आदर्श उदाहरण है।
Ram Navami को प्रेम, भाईचारे और हर्षोल्लास के साथ मनाएं। वहीं उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने बधाई देते हुए कहा, भगवान रामचंद्र जी किसी जाति, धर्म या समुदाय के लिए पूजनीय नहीं थे, बल्कि वे समस्त मानव जाति के लिए आदर्श थे, इसीलिए उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम कहा गया। उनका समस्त जीवन आदर्श था। इंसान तो इंसान, पशु पक्षी के साथ साथ ईश्वर के द्वारा पैदा की गई तमाम चीजों के साथ किस तरह का व्यवहार मनुष्य को रखना है, इसकी भी शिक्षा उन्होंने दी थी। आज हम सबको यह संकल्प लेना है कि भगवान रामचंद्र जी के आदर्श को अपने जीवन में उतारेंगे और मानवीय रिश्तों को मजबूत करेंगे। इसके साथ ही लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी, तेज प्रताप यादव, मीसा भारती, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी समेत कई नेताओं ने सभी को बधाई दी। Bihar विधान परिषद की पांच सीटों पर Voting कल। बीते दिन शाम यानी कि बुधवार शाम चार बजे से Bihar विधान परिषद के स्नातक एवं शिक्षक निर्वाचन क्षेत्रों के पांच सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर चुनाव प्रचार थम गया है। वहीं अब इन पांच सीटों के लिए Voting की प्रक्रिया 31 मार्च 2023 को यानी कि कल की जाएगी। बता दें कि 31 मार्च को होने वाली Voting का समय सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक निर्धारित किया गया है। इसके अलावा मतों की गणना पांच अप्रैल को की जाएगी। बता दें कि इस चुनाव में अड़तालीस उम्मीदवार अपना किस्मत मैदान में आजमा रहे हैं। वहीं आम सभी चुनावों की तरह ही इस चुनाव में भी मतदान समाप्ति के 48 घंटे पूर्व चुनाव प्रचार बंद हो गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन पांच सीटों पर चुनाव होना है उनमें सारण स्नातक क्षेत्र, गया स्नातक क्षेत्र, गया शिक्षक क्षेत्र, कोसी शिक्षक क्षेत्र और सारण शिक्षक क्षेत्र के नाम शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस चुनाव के लिए मतदान की प्रक्रिया बैलेट पेपर के माध्यम से ली जाएगी। शिक्षा विभाग ने विभिन्न योजनाओं पर खर्च करने के लिए जारी किए 2000 करोड़ रुपए से अधिक। शिक्षा विभाग के द्वारा पिछले छह दिनों में 2000 करोड़ से अधिक की राशि जारी की गई है। बता दें कि यह राशि विभिन्न योजनाओं को पूरा करने के लिए की गई है। बता दें कि यह राशि जिन योजनाओं के लिए जारी की गई है उनमें वित्त रहित डिग्री कॉलेजों के लिए अनुदान, CM कन्या उत्थान योजना में स्नातक उत्तीर्ण बालिकाओं के लिए प्रोत्साहन राशि, प्लस टू स्कूलों के शिक्षक के वेतन के भुगतान के लिए, उत्क्रमित माध्यमिक स्कूलों में आधारभूत संरचना के लिए, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण योजना के लिए, सर्व शिक्षा अभियान के शिक्षकों के लिए पटना विश्वविद्यालय के एकेडमिक और प्रशासनिक भवन निर्माण समेत कई अन्य योजना शामिल हैं। आंधी बारिश से बर्बाद फसल पर सरकार देगी मुआवजा। 17 से 21 मार्च तक हुई Bihar में बेमौसम वर्षा, ओलावृष्टि और आंधी तूफान की मार झेले किसानों को सरकार की ओर से राहत दी गई है। दरअसल इस दौरान किसानों के हुए नुकसान पर सरकार की ओर से मुआवजा दी जाएगी। इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा आपदा प्रबंधन विभाग को बिरानवे करोड़ रुपए कृषि विभाग को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें कि मुख्यमंत्री के द्वारा यह निर्देश बीते दिन बुधवार को एक अने मार्ग स्थित संकल्प में आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव के साथ आयोजित उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में दी गई। मालूम हो कि बैठक में आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने CM को कृषि विभाग फसल क्षति का कराया गया विस्तृत सर्वे रिपोर्ट सौंपा गया। इस रिपोर्ट के अनुसार राज्य के छह जिलों मुजफ्फरपुर, गया, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर और रोहतास की कई पंचायतों में खरीफ फसल की क्षति तैंतीस प्रतिशत से अधिक दर्ज की गई है।
Patna Metro को लेकर JICA ने भारत सरकार के साथ ऋण समझौते पर किया हस्ताक्षर। बहुत जल्दी पटना मेट्रो के निर्माण कार्य में तेजी आने वाली है। दरअसल बीते दिन बुधवार को पटना मेट्रो को लेकर JICA यानी कि जापान इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी के द्वारा देश की राजधानी दिल्ली में भारत सरकार के साथ पाँच हजार पाँच सौ नौ करोड़ रुपए के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। बता दें कि यह ऋण राशि तीस वर्ष की छूट के साथ दस वर्ष की चुकौती अवधि के लिए स्वीकृत की गई है। बता दें कि समझौता ज्ञापन पर यह हस्ताक्षर पटना मेट्रो रेल विकास के प्रबंध निदेशक अरुणीश चावला, शहरी विकास और आवास विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव के साथ JICA के वरिष्ठ अधिकारियों की उपस्थिति में और Bihar के रेजिडेंट कमिश्नर कुंदन कुमार की उपस्थिति में की गई है। अमित शाह के नवादा दौरे को लेकर तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे नेता प्रतिपक्ष। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 2 अप्रैल को Bihar के नवादा आने वाले हैं, जहां वे हिसुआ इंटर विद्यालय स्थित मैदान में आम सभा करेंगे। ऐसे में गृह मंत्री की इस आम सभा को लेकर भाजपा नेताओं की ओर से अपनी पूरी ताकत झोंक दी गई है। इसी कड़ी में बीते दिन यानी कि बुधवार को कार्यक्रम स्थल और हेलीपैड स्थल का निरीक्षण लेने के लिए नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा, दरभंगा के जलाई विधानसभा के विधायक जीवेश मिश्रा, विधायक वीरेंद्र सिंह, वारसलीगंज विधायक अरुणा देवी पहुंची। इसके साथ ही बीते दिन पुलिस अधीक्षक अम्बरीश राहुल ने भी स्थल का निरीक्षण किया। बता दें कि हिसुआ में अमित शाह के आगमन को लेकर की जा रही तैयारियां अब अंतिम चरण में है, जिसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। बिहारी साल भर में इतना किलो खाते हैं मछली। मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा जारी किए गए एक रिपोर्ट से यह बात सामने आई है कि Bihar में एक व्यक्ति एक साल में 6 किलो 800 ग्राम मछली खाता है, जो कि देश की औसत से पीछे है। मालूम हो कि प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय औसत मछली खाने वालों का प्रतिशत 9 किलोग्राम है। इसके साथ ही जारी किए गए इस रिपोर्ट से यह भी जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar में दो वित्तीय वर्ष से मछली का उत्पादन सात लाख बासठ हजार टन हुआ है, जिसमें से चौंतीस हजार आठ सौ बीस टन मछलियां नेपाल समेत दूसरे प्रदेशों में भी भेजी जाती है। वहीं Bihar में सड़सठ हजार टन मछलियां Bihar से बाहर से मंगाई जाती है। बता दें कि Bihar में प्रतिवर्ष लोगों के द्वारा कुल आठ करोड़ उनचालीस हजार टन मछलियां खाई जाती है। पटना कोर्ट ने राहुल गांधी को भेजा समन। इन दिनों कांग्रेस नेता राहुल गांधी की मुश्किलें दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। बता दें कि मानहानि केस में सूरत कोर्ट से दो साल की सजा और फिर सांसदी जाने के बाद राहुल गांधी को पटना कोर्ट के द्वारा समन भेजा गया है, जिसके तहत उन्हें 12 अप्रैल को कोर्ट में पेश होने के लिए कहा गया है। दरअसल Bihar के पूर्व Deputy CM और बीजेपी सांसद Sushil modi के द्वारा राहुल गांधी के खिलाफ मोदी सरनेम को लेकर मानहानि का मामला दर्ज किया गया था। हालांकि ऐसी उम्मीद की जा रही है कि बारह अप्रैल को कोर्ट के सामने राहुल गांधी के पेश होने की संभावना काफी कम है। बता दें कि ईडी के अनुसार शिकायतकर्ता की ओर से सभी गवाहों के बयान को दर्ज कर लिया गया है। ऐसे में राहुल गांधी आरोपी हैं, इसलिए अब उनका बयान दर्ज किया जा सके, इसके लिए उन्हें समन भेजा गया है।
16 अप्रैल को लोकसभा चुनाव को लेकर हम राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा यानी कि हम पार्टी के द्वारा 16 अप्रैल को एक कार्यकारिणी बैठक आयोजित की गई है। बता दें कि इस बैठक में आगे होने वाली लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर पार्टी की तरफ से रणनीति बनाई जाएगी। इसके साथ ही इस बैठक में इस पर भी विचार किया जाएगा कि किस तरह Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मजबूत किया जाए। बता दें कि मेरी जानकारी के अनुसार इस बैठक में Bihar के अलावा दूसरे प्रदेश के भी प्रतिनिधि भाग ले सकते हैं। मालूम हो कि पार्टी के इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar सरकार के मंत्री डॉक्टर संतोष कुमार सुमन, प्रधान महासचिव राजेश पांडे समेत कई अन्य अधिकारी मौजूद रहेंगे। शराबबंदी को लेकर Sushil modi ने CM नीतीश पर साधा निशाना। Bihar में शराबबंदी लागू है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब से जुड़े कई मामले सामने आते रहते हैं। वहीं अब इस मामले को लेकर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री को मशरक जहरीली शराब कांड के पीड़ितों को मुआवजा देने पर सहमति बनाने के लिए सर्वदलीय बैठक बुलाई जानी चाहिए। मानवाधिकार आयोग के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार मशरक में सतहत्तर लोगों की मौतें हुई थी, जबकि सरकार की ओर से केवल बयालीस मौतें बताई गई हैं। नीतीश कुमार अपनी विफलता को स्वीकार करने के बजाय पीड़ितों को दंडित करने का रुख अपना रहे हैं। इस प्लेइंग इलेवन के साथ उतर सकते हैं धोनी हार्दिक। 31 मार्च से आईपीएल की शुरुआत हो रही है। ऐसे में IPL 2023 का पहला मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। बता दें कि IPL 2023 को खेलने के लिए एक तरफ जहां गुजरात टाइटंस के द्वारा केन विलियमसन को मिनी ऑक्शन में खरीदा गया, जिससे उनके टॉप ऑर्डर को बल मिला है, तो वहीं दूसरी ओर चेन्नई सुपर किंग्स ने बेन स्टोक्स को अपने में शामिल किया। वहीं गुजरात के ओपनर शुभमन गिल भी अपने बेहतरीन फॉर्म में है। वहीं गुजरात के टीम में मध्यक्रम में डेविड मिलर, मैथ्यू वेड और राहुल तेवेतिया मौजूद हैं। गेंदबाजी लाइनअप में समी और अल्जारी जोसेफ जैसे घातक गेंदबाज है, तो स्पिन में राशिद खान लीड कर रहे हैं। वहीं अगर चेन्नई की बात करें तो टीम को ऋतुराज और डेवोन कॉनवे ताबड़तोड़ शुरुआत देने में माहिर है। नंबर दो से तीन और चार पर अंबाती रायडू, मोइन अली और शिवम दुबे मौजूद है। मध्यक्रम में कप्तान धोनी और जडेजा मैच का रुख बदलने में सक्षम है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है बिट्टू कुमार राज, दीपू गुप्ता, विपिन लाल वर्मा, हिमांशु सिंह, एच के मल्होत्रा, श्रवण कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, इंद्रभूषण रवि, अजीत पोरस, अनवर करीम खान, अनुष्का भगत, आशीष कुमार यादव, रंजीत मिश्रा, शंकर मुखिया, बलबीर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप सभी Ram Navami कैसे मना रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।